जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों oxidation में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं exceptional cases of oxidation state. बच्चों कुछ एग्जाम्पल ऐसे आते हैं जो ट्रेडिशनल oxidation number या oxidation स्टेट कैलकुलेशन से सॉल्व नहीं हो पाते हैं। ऐसे प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करना जरूरी होता है क्योंकि एग्जामिनर जानता है बच्चा यहाँ पे फंस जाता है। तो अक्सर ये क्वेश्चन डिफरेंट एंट्रेंस एग्जाम में आपको मिल जाएंगे, तो ये प्रॉब्लम आपको ना हो इसलिए आज ये वीडियो लेके आए हैं। तो आइए जानते हैं कैसे हम लोग उन एक्सेप्शनल केसेस को सॉर्ट आउट कर सकते हैं चुटकियों में। तो आइए शुरू करते हैं। In certain cases, oxidation number or state calculation is made by some indirect methods as in HCN, HNC, NH4NO3, CaOCl2, NaHg, etc. बच्चों कुछ केस, कुछ एग्जाम्पल ऐसे एग्जाम में आ जाते हैं जहां पे ट्रेडिशनल oxidation number या oxidation स्टेट मेथड से हम लोग उनका oxidation number नहीं निकाल सकते हैं, जैसे कि हमारा HCN है, HNC है, NH4NO3 है, CaOCl2 है, सोडियम मेटल हमारा एमलगम कोई भी हो एमलगम। तो ऐसे केस और भी इनके अलावा बहुत सारे एग्जाम्पल है जहां पे ट्रेडिशनल मेथड यूज नहीं होते हैं। तो आइए देखते हैं कैसे सॉर्ट आउट करते हैं ऐसी दिक्कतों को। इसके लिए कुछ रूल्स होते हैं, तो आइए उनको देख लेते हैं। In the bond structure, one covalent bond contributes one oxidation state to the atom.
आपको जो भी एग्जाम्पल मिलता है उस एग्जाम्पल के बॉन्ड स्ट्रक्चर में आपको देखना है कि वहाँ पर जिस एटम की आपको oxidation number या oxidation स्टेट निकालनी है उसने कितने कोवेलेंट बॉन्ड बनाए हैं। मान लीजिए जिस एटम का आपको ओएस या oxidation number निकालना है वो सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है, तो अगर सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड होता है तो बच्चों उसकी oxidation number एक होगा। सर अगर वो दो कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है तो उसका oxidation number दो होगा। सर क्या होगा कि अगर कोई एटम तीन कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है तो बच्चों बहुत ही सिंपल है, उस तब उसका oxidation number तीन होगा। क्या ये आपको क्लियर है?
Less electronegative atom acquires positive OS while more electronegative acquires negative OS. यहाँ पे आपको ध्यान रखना है बच्चों दूसरे पॉइंट के अंदर कि जिस एटम के भी आप कोवेलेंट बॉन्ड देख रहे हैं वहां पर उन दोनों एटम के बीच में कौन सा मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होगा और कौन सा लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होगा। जब आप ऐसा पाएंगे तो आप देखेंगे कि वहां पर जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होगा उसके लिए आपको oxidation स्टेट में नेगेटिव साइन देना है और जो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा उसको आपको पॉजिटिव साइन देना है।
If coordination bonding is there, then it is considered only when it is formed by less electronegative to more electronegative atom. बच्चों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये आपका रूल है और इसीलिए ये एक्सेप्शनल केसेस बन जाते हैं। तो आपको ध्यान देना है कि आपके बॉन्ड स्ट्रक्चर में क्या कहीं पर कोऑर्डिनेट बॉन्ड है। अगर जिस एटम का आपको oxidation स्टेट निकालना है वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है तो आपको ये ध्यान रखना है कि कोऑर्डिनेट बॉन्ड तभी कंसिडर होगा बच्चों जब लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव की तरफ कोऑर्डिनेट बॉन्डिंग करेगा। अगर इसका उल्टा होता है कि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम की तरफ, तो वो कंसिडर नहीं होगा। ये सब हम लोग क्लियर करेंगे एग्जाम्पल के साथ। तो आइए तीनों पॉइंट को देख लेते हैं कि कैसे इनको अप्लाई करते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने दो एग्जाम्पल लिए हुए हैं, एक लिया हुआ है HCN और दूसरा लिया हुआ है HNC। ये काफ़ी कॉमन प्रॉब्लम्स हैं बच्चों, डिफरेंट एग्जाम में आती हैं, तो इनमें हम लोग पजल हो जाते हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं कि कैसे यहाँ से बाहर निकलना है। HCN की बात करें तो मैंने यहाँ पे HCN और HNC दोनों के लिए बॉन्ड स्ट्रक्चर आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे आपको इन मॉलिक्यूल के बॉन्डिंग जो है वो आपको दिखाई दे रहे हैं, क्लियर है। अब मैं यहाँ पे बात करता हूँ कि हाइड्रोजन और कार्बन के बीच में बताइए कितने कोवेलेंट बॉन्ड है। तो आपने कहा कि सर सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड है। तो आपने देखा था कि यहाँ पर जितने कोवेलेंट बॉन्ड होते हैं उतना ही oxidation number होता है। तो यहाँ पे मैं वन लिखता हूँ अगर हाइड्रोजन के लिए, तो कार्बन के लिए भी वन होगा। लेकिन आप जानते हैं कि oxidation स्टेट या oxidation number बिना साइन के पॉसिबल नहीं है। यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव साइन दी जाते हैं नंबर के साथ। तो आप देखिए कि यहाँ पे हाइड्रोजन और कार्बन के बीच कौन सा एटम मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है और कौन सा लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव। तो आप देखें, जानते हैं कि हाइड्रोजन जो है वो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है कार्बन से, कार्बन जो है वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो यहाँ पे साइन जो कार्बन के लिए आएगा वो नेगेटिव आएगा और हाइड्रोजन जो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है उसके लिए साइन पॉजिटिव आएगा। क्या ये क्लियर है? अब बात करते हैं कार्बन और नाइट्रोजन के बीच कितने कोवेलेंट बॉन्ड है। तो आप जानते हैं, देख पा रहे हैं कि यहाँ पे कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में तीन कोवेलेंट बॉन्ड है, सही बात है। अब दूसरा पॉइंट याद कीजिए कि यहाँ पे कार्बन और नाइट्रोजन में कौन सा एटम जो है वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है और कौन सा लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो आप जानते हैं कार्बन और नाइट्रोजन में जो नाइट्रोजन है वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा और कार्बन हमारा लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा। तो यहाँ पर तीन बॉन्ड बनाए हैं नाइट्रोजन ने और दूसरा ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो उसकी जो ओएस होगी बच्चों वो माइनस थ्री होगी और कार्बन की जो OS है वो प्लस थ्री होगी। क्या ये क्लियर है आपको? अब मैं यहाँ पे थोड़ा इसको सिंप्लीफाई कर लेता हूं। तो आप देखिए हाइड्रोजन का कितना OS हुआ, प्लस वन। चलिए कार्बन कितना आएगा सर? तो कार्बन का आएगा जी यहाँ पे प्लस टू और नाइट्रोजन का आएगा माइनस थ्री। क्या ये क्लियर है आपको? तो बच्चों एच सी एन में हाइड्रोजन का ओ एस तो प्लस वन होगा, कार्बन का प्लस टू होगा, जबकि नाइट्रोजन का माइनस थ्री होगा। क्या ये क्लियर है आपको? अब बच्चों चलते हैं एच एन सी की तरफ। एच एन सी का ये बॉन्ड स्ट्रक्चर है, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि हाइड्रोजन और नाइट्रोजन के बीच में एक सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड है और हाइड्रोजन और नाइट्रोजन में नाइट्रोजन जो है वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो इसलिए इसकी ओ एस जो है वो माइनस वन होगी, जबकि हाइड्रोजन की यहाँ पे प्लस वन होगी। क्लियर हुआ? अब बात करते हैं नाइट्रोजन और कार्बन के बीच, तो यहाँ पे आपको दो तरह के बॉन्ड दिखाई दे रहे हैं, एक डबल कोवेलेंट बॉन्ड है और एक आपका कोऑर्डिनेट बॉन्ड है। तो यहाँ पे जो डबल कोवेलेंट बॉन्ड है बच्चों, इसका मतलब हुआ कि यहाँ पे जो ओ एस नाइट्रोजन और कार्बन की होगी वो टू होगी, लेकिन साइन तो अधूरा रह गया। अब बताइए कि नाइट्रोजन और कार्बन में कौन सा मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो हम लोग ऊपर देख के आए हैं नाइट्रोजन जो है वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो यहाँ पे जो ओ एस होगी नाइट्रोजन की वो माइनस टू होगी और कार्बन की प्लस टू होगी। क्या क्लियर है? अब बस बात करते हैं, बचा है हमारा जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड, तो सर कोऑर्डिनेट बॉन्ड यहाँ पे कंसिडर नहीं होगा। थर्ड पॉइंट ये वाला जो ऑरेंज इंक से लिखा है, इसमें आपको बताया था कि आपको देखना है कि कोऑर्डिनेट बॉन्ड जो है वो कौन सा एटम बना रहा है। अगर वो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम बना रहा है तो वो कंसिडर नहीं होगा, उसको आपको छोड़ना पड़ेगा। लेकिन अगर यहाँ पे कार्बन बनाता कोऑर्डिनेट बॉन्ड नाइट्रोजन की साइड तो वो कंसिडर होता। तो चूंकि मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव नाइट्रोजन ने बनाया है तो ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड कंसिडर नहीं होगा। यहाँ पे आप निकाल सकते हैं कि जो हाइड्रोजन की ओ एस है वो प्लस वन होगी, नाइट्रोजन की ओ एस जो है जी वो माइनस थ्री होगी, जबकि कार्बन की प्लस टू होगी। तो बच्चों आपने देखा कि एच सी एन और hnc जो आपको परेशान करते थे, अक्सर आपको रट्टा मारना पड़ता था, बहुत सारे बच्चों को समझ में नहीं आता था कि कैसे इसको सॉर्ट आउट करते हैं, बस चलो भाई रट लेते हैं, एग्जाम में आएगा तो कराएंगे, और कई बार गलतियां भी हो जाती थी। तो आज के बाद आप इसको रट्टा नहीं मारेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। चलें आगे, चलिए नेक्स्ट लेते हैं जी। अगला एग्जाम्पल है हमारा ब्लीचिंग पाउडर का, जिसका फॉर्मूला सामने लिखा है। जी हाँ, C A O C L two. अब लेते हैं इसका बॉन्ड स्ट्रक्चर, तो आइए देखते हैं कैसे। तो बच्चों आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ब्लीचिंग पाउडर में C A O C L two में इसके बॉन्ड दिखाई दे रहे हैं। तो पहले हम लोग ये ओ सी एल वाला बॉन्ड ले लेते हैं। आप देख पा रहे हैं कि ऑक्सीजन और सी एल के बीच में सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड है। ऑक्सीजन और क्लोरीन में कौन सा एटम मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है? सही बोला आपने, ऑक्सीजन जो है ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, Cl जो है वो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है। यहाँ पे सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड है, तो जो ऑक्सीजन की OS होगी जी वो माइनस वन होगी, जबकि Cl की प्लस वन होगी। क्या ये क्लियर है आपको?
अब बात करते हैं कैल्शियम और ऑक्सीजन के बीच, तो यहाँ भी सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड आपको दिखाई दे रहा है। तो बच्चों यहाँ पे आपको देखना है कि ऑक्सीजन की जो OS है वो माइनस वन होगी, क्योंकि आप जानते हैं कि ऑक्सीजन जो है वो सेकंड इलेक्ट्रोनेगेटिव है, कैल्शियम की प्लस वन होगी। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे कैल्शियम और क्लोरीन के बीच, तो यहाँ पे कैल्शियम जो है वो लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है जी और क्लोरीन जो है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो उसकी माइनस वन होगी और कैल्शियम की प्लस वन होगी। तो अगर आप इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो बताइए यहाँ पे कैल्शियम की OS कितनी होगी, प्लस टू। क्लियर है जी। ऑक्सीजन की कितनी होगी बच्चों, माइनस टू, और Cl की यहाँ पे OS दो होगी, एक होगी माइनस वन और दूसरी होगी हमारी प्लस वन। क्या ये क्लियर है आपको? अक्सर वो पूछ लेता है डिफरेंट एग्जाम में कि ब्लीचिंग पाउडर में क्लोरीन की OS जो होती है वो कितनी तरह की होती है, तो उसका आंसर है minus one and plus one. Clear हुआ। अगला एग्जाम्पल हमारा अमोनियम नाइट्रेट NH4NO3 का है बच्चों। ये हमारा आयनिक सॉल्ट होता है, सो कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है। क्लियर है आपको? तो जब इसकी OS निकालेंगे इनडायरेक्ट मेथड से तो वहां पे आपको दोनों फ्रेगमेंट अलग-अलग कंसीडर करने पड़ेंगे। अक्सर वो यहाँ पे नाइट्रोजन की OS पूछता है जी। देख सकते हैं हमने यहाँ पे अमोनियम आयन और नाइट्रेट आयन के यहाँ पे बॉन्ड स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहे हैं बच्चों। तो यहाँ पे आप देखिए कि नाइट्रोजन की अगर बात करें तो नाइट्रोजन की जो OS है इस हाइड्रोजन के रेस्पेक्ट में क्या होगी जी, माइनस वन, समझ पा रहे हैं आप, इसकी प्लस वन होगी हाइड्रोजन की। क्लियर है, क्योंकि नाइट्रोजन जो है वो हाइड्रोजन से बहुत ज्यादा मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। यहाँ पे इसकी बात करें प्लस वन तो यहाँ पे फिर से हो गई है हमारी माइनस वन हाइड्रोजन की, और इस नाइट्रोजन के लिए बात करें तो यहाँ पे इसकी प्लस वन और इसकी माइनस वन। और बच्चों ये वाला कोऑर्डिनेट बॉन्ड कंसिडर नहीं होगा क्योंकि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन में मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है नाइट्रोजन, और ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना रहा है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम, तो ये कंसिडर नहीं होता है, इसको आपको छोड़ना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये देखिए कि नाइट्रोजन की OS कुल कितनी हुई, तो आंसर है सर माइनस थ्री। तो अमोनियम नाइट्रेट में जो नाइट अमोनियम आयन है ये वाला फ्रेगमेंट, यहाँ पे इसकी OS होगी सर माइनस थ्री। क्या ये क्लियर है आपको? चलिए अब बात करते हैं नाइट्रेट आयन में। तो नाइट्रेट आयन में भी आपको देख पा रहे हैं कि यहाँ पे डबल कोवेलेंट बॉन्ड है, ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इसकी OS minus two होगी और इसकी प्लस टू होगी। गेटिंग और नॉट, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है जी? वेरी गुड। यहाँ पे सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड है लेकिन इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन है तो इसकी माइनस वन होगी। क्लियर हुआ जी। यहाँ पे इसकी हमारी एक और बढ़ जाएगी प्लस वन। क्लियर हुआ ना जी, सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड है इसलिए प्लस वन, और ये हमारा मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो इसकी हो गई माइनस वन। क्लियर है। अब ये वाला जो कोऑर्डिनेट बॉन्ड है ये देखिए कंसिडर होगा नहीं होगा। पहली बात तो ये कि हाँ सर ये कंसिडर जरूर होगा। काहे होगा भाई, क्योंकि यहाँ पे मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑक्सीजन है और जो हमारा लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है नाइट्रोजन वो बना रहा है हमारा कोवेलेंट बॉन्ड, तो ये कंसिडर होगा, बिल्कुल होगा। यहाँ पे नाइट्रोजन की जो OS है वो प्लस टू होगी, क्लियर है, समझ पा रहे हैं आप, और ऑक्सीजन की माइनस टू होगी।
तो NO3 nitrate anion में नाइट्रोजन की कुल OS देखिए plus two plus one plus two, तो यहाँ पे नाइट्रोजन की जो OS है सर जी वो होगी प्लस फाइव। समझ पा रहे हैं? दोबारा बोलता हूँ, प्लस फाइव होगी, क्लियर है। और अमोनियम आयन में यानी कि इस वाले फ्रेगमेंट में होगी माइनस थ्री, तो मैं यहां पे लिखता हूं प्लस फाइव। क्या ये क्लियर है आपको? सबको आया? तो बच्चों ये बहुत ज्यादा एग्जाम में परेशान करने वाला होता है, रट्टा मारते हैं आप लोग, रट्टा मत मारिए, चीजों को समझिए हमेशा के लिए। अब बात करते हैं मेटल एमलगम्स की। तो बच्चों जब भी किसी मेटल को मरकरी में डिसोल्व करेंगे तो जो मिक्सचर मिलेगा वो मेटल एमलगम कहलाएगा। देखिए मैंने क्या बोला, मिक्सचर बोला है। मिक्सचर का मतलब है कि they are not reacting together, वो आपस में रिएक्शन नहीं कर रहे हैं, और जब तक वो रिएक्शन नहीं करेंगे, इलेक्ट्रॉन का आना जाना नहीं होगा, लेना देना नहीं होगा, तो ना तो रिडक्शन होगा और ना ही oxidation होगा। सर सही में नहीं आया। इसका मतलब है कि हमेशा किसी भी मेटल एमलगम में मेटल की oxidation स्टेट हमेशा जीरो होती है, क्योंकि वो रिएक्शन नहीं करते हैं, ये मिक्सचर होता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है कि मेटल एमलगम में मेटल की ओएस जीरो होगी। चलिए आगे चलते हैं। ये कुछ कॉमन एग्जाम्पल है, तो यहाँ पे दोनों केस में मेटल की ओएस जीरो होने वाली है। अब बात करते हैं मेटल कार्बोनिल्स की। तो बच्चों यहाँ पे एक्स की वैल्यू चेंज होती रहती है, वो डिपेंड करता है कि आपने मेटल कौन सी ली है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने यहाँ पर तीन मेटल कार्बोनिल्स लिए हुए हैं, निकिल का है, आयरन का है और क्रोमियम का है। तो सर इन तीनों केस में मेटल कार्बोनिल के अंदर हमेशा मेटल की ओएस जीरो होती है, क्योंकि कार्बन मोनोक्साइड की ओएस जीरो होगी तो रेस्पेक्टिव जो हमारा मेटल होगा उसकी ओएस अपने आप जीरो हो जाएगी। ध्यान रखिएगा, ये भी एग्जाम में बहुत कॉमन क्वेश्चन है। और अब लेते हैं जी प्रैक्टिस प्रॉब्लम। यहाँ पे सल्फ्यूरिक एसिड H2SO4 लिया हुआ है, ये इसका बॉन्ड स्ट्रक्चर दिया हुआ है। क्वेश्चन ये है कि यहाँ पे सल्फर को अंडरलाइन किया हुआ है, तो आपको जी यहाँ पे सल्फर की oxidation स्टेट फाइंड आउट करनी है, निकाल के बतानी है। कमेंट सेक्शन में मैं आपका वेट कर रहा हूं, जल्दी से आंसर दीजिए, देखते हैं कितने लोग कितनी जल्दी आंसर दे पाते हैं। बच्चों ये छोटी छोटी चीजें हैं जो एग्जाम में बहुत परेशान करती हैं और वहां से क्वेश्चन ये आपसे सिली मिस्टेक होके निकल जाता है। रट्टा मत मारिए, दोबारा बोलता हूं, कंसेप्ट को समझिए। और ऐसी कोई प्रॉब्लम जो रेगुलर ट्रेडिशनल मेथड से सॉर्ट आउट नहीं होती, जिससे oxidation number नहीं निकलता है, तो इस मेथड से आप उसको निकाल सकते हैं। होपफुली ये आपको क्लियर हुआ होगा।